Hello everyone, this is Manoj Kumari and today we are going to start exercise 12.3 and question number 8. देखिए क्वेश्चन नंबर 8 में क्या है बेटा, फर्स्ट ऑफ ऑल रीड करते हैं। डिपिक्ट्स आर रेसिंग ट्रैक्स, जो फिगर है ये डिपिक्ट्स आर रेसिंग ट्रैक, ये क्या है, एक रेसिंग ट्रैक है whose left and right ends are semi circle, जिसका लेफ्ट और राइट एंड जो है वो क्या है, सेमी सर्कुलर है। The distance between the two inner parallel line segment is 60 metre. कहता है कि distance between the two inner parallel side, दो इनर पैरेलल जो साइड है इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, 60 मीटर। इनके जो बीच की डिस्टेंस है, इनर ये है और इनके जो बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी दे रखी है बेटा, 60 मीटर। कितनी दे रखी है, 60 मीटर। ये भी कितनी होगी, 60 मीटर। आगे क्या कह रखा है, and they are each 106 metre long, और दोनों की जो लंबाई है ये यहाँ से यहाँ तक की बात हो रही है, यहाँ से यहाँ तक ये जो लंबाई है ये कितनी है, 106 मीटर। ये भी कितनी है, यहाँ से यहाँ तक जो है ये कितनी है, 106 मीटर। कितनी है, 106 metre. If the track is 10 metre wide, और कहता है कि जो ट्रैक ये जो है यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जो ट्रैक है ये इसकी जो ये जो विड्थ है ये कितनी है, 10 मीटर है। कितनी है, 10 मीटर। मतलब यहाँ से यहाँ तक कितना है, 10 मीटर, 10 मीटर। यहाँ से यहाँ तक कितना है, 10 मीटर। फिगर को आपने समझना अच्छे से। अब पहला निकालना है डिस्टेंस अराउंड द ट्रैक, कि ट्रैक के अराउंड जो है वो डिस्टेंस क्या होगी, अलोंग इट्स इनर एजेस। जो इनर एजेस है, देखो इनर एजेस इसकी बात हो रहा है बेटा, तो इसमें कहता है कि इनर एजेस में डिस्टेंस क्या होगी अराउंड द ट्रैक। तो हम फर्स्ट पार्ट को सोल्व कर रहे हैं। देखिए क्या कहते हैं, distance around the track, distance around the track, around the track is equal to, अब देखो डिस्टेंस यहां से यहां तक इसकी लंबाई कितनी है, 106, तो हमने लिख दिया यहां पर 106 प्लस ये, ये क्या है, ये भी कितनी है, 106, तो इसको भी लिख दिया 106 प्लस। ध्यान दो देखो अब एक यहां से यहां तक ये सेमी सर्कुलर पार्ट है और ये भी क्या है, सेमी सर्कल। अब ये 60 मीटर इसका क्या है, डायमीटर, तो रेडियस कितनी आ जाएगी, 30 मीटर। रेडियस कितनी आएगी बेटा, थर्टी मीटर। मीन जो ये सेमी सर्कल है, ये सेमी सर्कल और ये सेमी सर्कल जो है वो क्या है, सेम साइज की, इसकी भी रेडियस थर्टी मीटर है, इसकी भी रेडियस थर्टी मीटर है। तो इसका मतलब, इस डिस्टेंस का मतलब हमें क्या चाहिए, सर्कल का पैरामीटर या you can say circumference. तो सेमी सर्कल है तो सेमी सर्कल और सेमी सर्कल तो कितने हो जाएंगे, सेमी सर्कल और सेमी सर्कल मतलब आधा सर्कल और आधा सर्कल, मतलब ये इस तरह से ये है और ये ए है, तो ये दोनों एक बन जाएंगे, एक सर्कल बन जाएगा। तो सर्कल की सरकमफेरेंस क्या होती है, टू पाई आर। तो टू पाई पाई रख देते हैं पहले तो formula, two pi R, R कितनी रेडियस इसमें कितनी है, थर्टी मीटर, ठीक है। अच्छा जी, अब ये कितने हो गए, सिक्स और सिक्स कितने हो गए, ट्वेल्व, ये वन और ये वन, तो ये वन हंड्रेड ट्वेल्व आ गए, प्लस टू पाई की value twenty two by seven, radius, radius कितनी आ जाएगी, थर्टी, रेडियस कितनी आ जाएगी बेटा ये यहाँ की थर्टी। समझ में आया ना कि सेमी सर्कल और सेमी सर्कल क्या बन गया, सर्कल बन गया, और डिस्टेंस मतलब उसकी सरकमफेरेंस, और सर्कल की सरकमफेरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर। तो इसको ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना है, फोर्टी फोर, और फोर्टी फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर्टी फोर को किससे करेंगे, थ्री से, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, तो ये आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेल्व प्लस ये कितना आ जाएगा, फोर्टी फोर को ये किया तो वन थर्टी टू और ये जीरो अपॉन में सेवन। अब इसका क्या ले लें, एलसीएम, एलसीएम आ जाएगा, एलसीएम कितना आ गया, सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन वन जा सेवन और वन एट, सेवन वन जा सेवन, प्लस कितने आ जाएगा वन थ्री टू जीरो। अब वन थ्री टू जीरो में हम ऐड कर देंगे, कितना ऐड कर देंगे, सेवन एट्टी फोर, कितना ऐड कर देंगे, सेवन एट्टी फोर, तो ये कितना आ जाएगा फोर, और ये कितना आ जाएगा टेन, और ये टेन था, और ये कितना हो जाएगा इलेवन, और ये कितना हो जाएगा टू। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, वन थ्री टू जीरो में ऐड करेंगे सेवन एट्टी फोर, तो सेवन ये फोर आ गया, एट और टू कितने आ गए टेन, और ये कितना आ जाएगा सेवन और थ्री कितने आ जाएंगे टेन, इस फोर आएगा, ये टेन, सेवन थ्री टेन और वन इलेवन, तो कितने आ जाएगा टू, तो ये कितना आ जाएगा टू वन जीरो फोर, कितना आ जाएगा ये टू वन जीरो फोर। एक मिनट बेटा, ये वन हंड्रेड ट्वेल्व था ना, ये कितना आ जाएगा टू सिक्स जा ट्वेल्व और टू वन जा टू हंड्रेड ट्वेल्व था, ये कितना टू हंड्रेड ट्वेल्व, तो सेवन टू जा फोर्टीन और वन कैरी का सेवन वन जा सेवन वन एट और सेवन टू जा फोर्टीन, मतलब वन थ्री टू जीरो में हमें ऐड करना है one four eight four, one four eight four. अब देखो इसको चेंज करो तो कितना आएगा फोर, एट और टेन, ये एट और ये टू, तो ये कितना आ जाएगा two eight zero four upon में सेवन, इतने सेंटीमीटर क्या आ गई डिस्टेंस आ गई, कौन सी, around the track along its inner edge, जो इसका इनर एज है उससे क्या आ गई ये डिस्टेंस आ गई बेटा। अच्छा जी, अब सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में देखिए हमने क्या करना है, एरिया निकालना है ट्रैक।
अब ट्रैक जो है, अब देखो ये ये 106 ये भी 106 ये तो होगी लेंथ और ये क्या होगी? ब्रेड्थ। ये लेंथ होगी और ये क्या होगी? ब्रेड्थ। इधर भी ये लेंथ हो गई और ये ब्रेड्थ हो गई, तो इसमें ये रेक्टेंगल बन रही है मतलब, तो इसमें एरिया आ जाएगा ट्रैक का, एरिया की लेंथ इंटू ब्रेड्थ मतलब 106 multiply by 2 plus 106 multiply by 2, 106 multiply by 2 और ये कितना आ जाएगा 106 मल्टीप्लाई बाई 2 नहीं 10, ये ब्रेड्थ 10 दे रखी है, ये जो विड्थ है ये लेंथ हो गई, ये कितना होगी ब्रेड्थ, तो मल्टीप्लाई बाई बेटा 10 आ गई है। अब उसके बाद क्या करेंगे, ये ये रिंग बन रही है, क्या बन रही है रिंग, जैसे ये सर्कल और ये इस तरह से बन रही है, मतलब ये सेमी सर्कल है, तो ये जो सर्कल है वैसा ही इधर है, ये जैसा सर्कल है वैसा ही इधर है, तो सेमी सर्कल और सेमी सर्कल क्या बन गया, सर्कल बन गया, और ये आउटर और ये इनर, मतलब ये क्या बन रही है, एक रिंग बन रही है। तो एरिया ऑफ रिंग होता है area of outer circle minus area of inner circle, तो ये हो जाएगा pi capital R square minus pi small R square. अब देखो कैपिटल आर और स्मॉल are देखो कितनी है, कैपिटल आर ये पूरा देखो टेन, ये डायमीटर तो कैपिटल डी लगा लेते हैं, सिक्सटी प्लस टेन प्लस में टेन तो कितना हो जाएगा सिक्सटी सेवेंटी एट्टी आ गया, एट्टी मीटर आ गया। अच्छा रेडियस कितनी हो जाएगी फिर इसकी आधी, तो कितनी आ जाएगी फोर्टी मीटर। इसी तरह स्मॉल डायमीटर देखो यहाँ से यहाँ तक है सिक्सटी, सिक्सटी मीटर, तो स्मॉल रेडियस कितनी आ जाएगी इसकी आधी, तो कितनी आ जाएगी थर्टी मीटर। ये फिगर को देखते हुए हम यही लिख लेंगे। अब देखो वन है, इसको करो one zero six zero plus one zero six zero plus area pi common ले लो तो आर स्क्वेयर, कैपिटल आर कितनी है फोर्टी, तो फोर्टी का स्क्वेयर और ये कितनी है थर्टी, थर्टी का स्क्वेयर, तो one zero six zero plus one zero six zero plus pi की वैल्यू कितनी twenty two by seven. A square minus B square क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो फोर्टी माइनस थर्टी। अब इसमें देखो वन जीरो सिक्स जीरो में one zero six zero add करेंगे, जीरो सिक्स और सिक्स ट्वेल्व और ये वन और ये टू, तो ये आ जाएगा two one two zero plus ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन, कितना आ जाएगा ये ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन और multiply by seventy multiply by ten, seven ten जा सेवेंटी, तो ये आ गया कितना आ गया two one two zero plus twenty two को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी टू हंड्रेड, तो ट्वेंटी टू वन टू ज़ीरो में ऐड करेंगे टू टू डबल ज़ीरो तो ज़ीरो टू थ्री फोर। तो ये जो हमारा आंसर आ गया four three two zero metre square, ये एरिया आ गया, किसका आ गया? ट्रैक का। किसका एरिया आ गया बेटा? ट्रैक का एरिया आ गया। तो ये आ गया हमारा आंसर। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है बेटा। देखो आपने फिगर को समझना है। ये क्या दे रखा है? एक ट्रैक दे रखा है। अब ट्रैक में इसमें क्या कह रखा है, एक तो इनर एजिस से डिस्टेंस निकालनी है और इस ट्रैक का एरिया निकालना। तो पहले पार्ट में हमने कैसे किया है, अब देखो डिस्टेंस का मतलब इसकी क्या निकालनी है, सरकमफेरेंस ही निकालनी है। सेमी सर्कल, ये सेमी सर्कल और ये सेमी सर्कल, सेमी सर्कल और सेमी सर्कल क्या बन गया, एक सर्कल बन गया। और ये ये डिस्टेंस तो ये वन हंड्रेड सिक्स है और ये भी कितनी वन हंड्रेड सिक्स हो गई। तो इन दोनों का ऐड कर दिया और ये semi circle semi circle circle बन गया। सर्कल की सर्कल की सरकमफेरेंस होती है टू पाई आर. इसी तरह जब ट्रैक का एरिया निकालेंगे तो ये दो तो रेक्टेंगल बन रही बेटा, ये लेंथ वन हंड्रेड सिक्स और ब्रेड्थ कितनी टेन। इसी तरह लेंथ वन हंड्रेड सिक्स ब्रेड्थ कितनी है टेन। तो दो तो रेक्टेंगल है और ये क्या बन रही है, सर्कुलर रिंग बन रही है। ये ये सेमी सर्कल है, सेमी सर्कल तो पूरा क्या बन गया सर्कल, तो ये रिंग बन गई। सर्कुलर रिंग का फॉर्मूला क्या होगा एरिया का, area of outer circle minus area of inner circle, जो कि सोल होके हमारे पास कितना आ गया है four three two zero metre square. तो ये जो क्वेश्चन था इसको बड़े इजी वे में मैंने आपको समझाने की कोशिश की है एंड आई थिंक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है, क्वेश्चन समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा video. Now thanks for watching बेटा।